How to calculate numbers of floor tiles and cost जो आपके एक हज़ार स्क्वायर फीट का है, अगर आप घर बना रहे हैं तो वहाँ पे आपके फ्लोर में टाइल भी लगानी है तो वहाँ पे कितना खर्चा आएगा? काफ़ी बजट पहले निकालने होते हैं। जैसे कि कोई फ्लोर प्लान है आपका तो फ्लोर प्लान में आपको ये भी गिवन रहेगा कि बेडरूम है, बेडरूम का ये साइज़ रहेगा, डाइनिंग रूम है इसका ये साइज़ रहेगा, किचन है किचन का ये साइज़ रहेगा। तो आपको क्या करना है कि अपने हाउस प्लान के अंदर जाना है, वहाँ पे आपको रूम का साइज़ देखना है, ठीक है। तो रूम के साइज़ के अकॉर्डिंग आपके जैसे कोई प्लान एक हज़ार स्क्वायर फीट का, तो उसमें आसानी से आपको प्लान के अंदर ये रूम डायमेंशन भी लिखा रहेगा। तो अगर वो लिखा रहे तो आप आसानी से देख सकते हैं कि कितना खर्चा उसमें निकलेगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, कोई आपका प्लान है पच्चीस बाई चालीस का, तो उसके अंदर आपको रूम साइज़ मैंने एक एग्जांपल ले लिया है। दो बेडरूम है हमारे पास, तो बेडरूम का जिनका साइज़ है ग्यारह फुट छः इंची बाई बारह फीट, एक ग्यारह फुट साढ़े मतलब साढ़े ग्यारह फीट का, एक बारह साढ़े ग्यारह बाई बारह फीट का है। किचन है, किचन का जो साइज़ रहेगा यहाँ पे मैंने ले लिया है सात बाई नौ फीट का, और डाइनिंग रूम है दस बाई बारह फीट का, और ये आपका यहाँ पे मैंने W C N bath attach कर दिया यहाँ पे इधर ये, तो इसका जो साइज़ ले लिया है सात बाई नौ का, ठीक है। ये आपका नौ फीट हो जाता है, सात बाई नौ का मैंने इसका साइज़ कर दिया है। तो इसमें क्या करना है, तो उसमें ले किचन है, किचन आपका सात बाई छः हो जाता है यहाँ पे सात बाई छः का, और आपका बाथ क्लोजेट का हो जाता है आपका चार बाई सात, चार बाई सात का हो जाता है। तो इस तरह से कोई भी आपका रहे, सबसे पहले आपको लिख लेना है इनका साइज़। तो अब आपको क्या करना है, जैसे आपका रूम है तो रूम के अंदर आपको फ्लोर टाइल का निकालना है कि कितना फ्लोर टाइल इसमें लगेगी। तो सिंपल आपको क्या करना है कि वॉल टाइल में आप फ्लोर टाइल में जो लगाते हो उसके प्लस आपको स्कार्टिंग में लगाते हो, स्कार्टिंग चारों साइड में, ठीक है, कमरे के चारों साइड स्कार्टिंग में लगाते हो, कि उससे क्या होता है पानी का रेजिस्टेंस हो जाता है आपका, प्लस आपका अच्छी भी लगती है, ठीक है। तो दोनों में साइड इसका प्रयोग होते हैं। तो उसमें अगर ये ग्यारह फीट छः इंची है तो स्कार्टिंग आप चार इंची के लगा रहे हो, फिर छः इंची लगा रहे हो, फिर पाँच इंची लगा रहे हो, तो दो दोनों साइड बोथ साइड आपको ऐड करना पड़ेगा। यहाँ पे ग्यारह फुट छः इंची है तो ग्यारह फुट छः इंची में आपको सिंपल क्या करना है, चार इंची इधर और चार इंची इधर, तो आठ इंची यहाँ पे प्लस ऐड करना होगा, ठीक है। और गुना कर देना है बारह फुट, बारह फीट की चौड़ाई है आपकी, ये वाली जो चौड़ाई है बारह फीट की है, तो इसमें चार स्कार्टिंग जो चौड़ाई है चार इंची और चार इंची तो ऐड कर देना है। देखिए आप अगर पेमेंट करना है तो पेमेंट होता है वो रनिंग फिट में होती है स्कार्टिंग की, अगर फ्लोरिंग में है हमको निकालना है just only cost, floor tile का हमें निकालना है कॉस्ट, तो वहाँ पे सिंपल आपको जाना पड़ेगा बारह फुट और प्लस चार चार आठ, तो यहाँ पे आठ इंची स्कार्टिंग में ऐड कर देना है आपको सिंपल। सभी कमरों में यही कर देना, क्योंकि आपको स्कार्टिंग अलग से नहीं निकालना है। स्कार्टिंग आप रनिंग फिट में जाएंगे तो उसके क्या करना आपको कर पड़ेगा, आपको पैरामीटर निकालना पड़ेगा। जैसे पैरामीटर है, ये आपका पैरामीटर है और गुना चार से कर देंगे तो आपको स्कार्टिंग का एरिया निकल जाएगा। ऐसे आपका ये सात बाई छः का है, तो क्या करना पड़ेगा आपको यहाँ पे सिंपल सा, जैसे कि दो गुना सात और दो गुना आपको छः, चौदह और आपका छः दूनी बारह तो आपका यह हो जाता है छः और दो तो छब्बीस फीट हो जाता है रनिंग फीट में। तो छब्बीस गुना चार इंची तो छब्बीस फीट की ये रनिंग फीट ऐसे हो जाती है। छब्बीस फीट आपका इस, इस तरह से रनिंग फीट में हो जाता है और प्लस चार फीट आपका ये चार इंची आपकी ये हाई डेप्थ हो जाती है स्कार्टिंग की चौड़ाई। ठीक है तो अलग से इसमें ऐड करने हैं। मैंने यहाँ पे फ्लोरिंग में ही इसको ऐड कर दिया है क्योंकि आपको जो सिंपल एक सिंपल मेथड ऐसा सिंपल मेथड निकालना है आपको जिसमें आप जल्दी से जल्दी आपका फटाफट उसमें निकाल ले। तो सिंपल आपको क्या करना है कि फ्लोर का जो साइज़ रहेगा उसमें चार इंची चार इंची दोनों तरफ़ ऐड कर देना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ग्यारह फुट छः इंची है तो आठ चार छः छः बारह दो चौदह मतलब यहाँ पे हो जाएगा ये बारह फीट दो इंची हो जाएगा और गुना हो जाएगा बारह फीट आठ इंची, ठीक है, बारह फीट आठ इंच हो जाता है। ऐसे हमारा ये हो जाता है तो ग्यारह फीट छः इंची, ग्यारह फीट छः इंची है तो मैं सेम साइज़ है तो यहाँ पे आपका बारह फीट दो इंची हो जाएगा और गुना बारह फीट आपका आठ इंच हो जाएगा, ठीक है, ये साइज़ हो गया। अब हम जाते हैं गेस्ट रूम के अंदर। गेस्ट रूम में है दस बाई बारह फीट का आपका गेस्ट रूम का साइज़ है। तो वहाँ पे सिंपल आपको क्या कर देना है, दस फीट तो चार फीट इधर चार इंची इधर दोनों तरफ़ ऐड स्कार्टिंग जोड़ देना है आपको आठ इंची, प्लस बारह फीट है तो उसमें भी आपको आठ इंची ऐड कर देना है। तो ये हो जाएगा आपका दस फीट आठ इंची और गुना हो जाएगा बारह फीट आठ इंची। जैसे आपका कमरा है, आपका ये रूम है तो ये इसका साइज़ है दस फीट बाई बारह फीट, दस फीट है ये। तो स्कार्टिंग आपको जाएगा तो इस तरह हो जाएगा, इस तरह जाएगा स्कार्टिंग चार इंची चार इंची प्लस दस दस इंची प्लस चार इंची, तो कितना हो जाएगा दस फीट आठ इंच हो जाएगा। ऐसे हमारा गुना बारह फीट चार इंची उधर चले गए, फिर बारह इंच, बारह फीट और चार इंची, तो बारह फीट आठ इंची इस तरह से ऐड कर देना। सभी को हमें स्कार्टिंग को उसमें ऐड कर लेना फ्लोर में, क्योंकि आपको टाइल बॉक्स निकालना है कि कितना टाइल बॉक्स लगेगा उसके अंदर। एक अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट निकालना आपको पहले से ही, एक रफली एस्टिमेट, रफली एस्टिमेट होता है एक अंदाजे से निकाल लेना, एक अप्रोक्सीमेट निकालना है कि मोटा मोटा आपको एस्टिमेट निकाल लेंगे वहाँ पे। ऐसे आपको सात फीट नौ इंची है तो यहाँ पे आपको सात फीट आठ इंच हो जाएगा और गुना नौ फीट है तो नौ फीट आठ इंची, सभी में यहाँ पे सिंपल ऐड कर देना आपको, ठीक है। तो चार चार इंची आपको क्लियर हो गया कि दोनों साइड से आपको स्कार्टिंग का ऐड कर दिया फ्लोरिंग में, ताकि आपको जो फ्लोरिंग टाइल है इस तरह से आपको लगनी है, इस तरह से आपको ये इस तरह से लगती है, ठीक है। ये आपका फ्लोर टाइल में इस तरह से लगता है स्कार्टिंग में। तो मैंने चार इंची यहाँ पे ही ऐड कर लिया है। तो इसका सिंपल हम एरिया निकाल लेते हैं, जल्दी जल्दी इसका एरिया हम निकाल लेंगे यहाँ पे, इस तरह से एरिया फटाफट हम निकाल लेंगे। इस तरह से यहाँ पे किचन है, किचन नौ बाई छः का है तो नौ बाई आठ इंची कर देंगे, गुना कर देंगे छः फीट आठ इंची, ठीक है। ये हमने ऐड कर लिया इसमें, इसका एरिया निकाल देंगे। ऐसे हमारा किचन और बाथरूम का वाल है, ये सॉरी ये हमारा किचन की वाल का टाइल वाल में है। किचन है आपका ये, जैसे किचन है सात फीट है तो सात फीट चौड़ाई हो जाएगी, लंबाई सात फीट का, और सात फीट में हाइट क्या रखते हो किचन में, तो तीन फीट कम से कम नीचे होता है अप्रॉक्सीमेट नीचे, और तीन फीट आपका अप्रॉक्स ऊपर हो जाएगा तो आपके किचन काउंटर से ऊपर अप्रोक्सीमेट आपका छः इंची छः फीट आपका हो जाता है। तो छः और सात फीट आपकी लंबाई हो जाएगी और छः फीट आपका हाइट हो जाएगी। ऐसे आपका नौ फीट आपका ये लंबाई हो जाएगी, नौ फीट नौ फीट लंबाई हो जाएगी और हाइट आपकी किचन में वाल में सात छः फीट हो जाएगा। तो सात छः बयालीस फीट हो जाएगा और आपका नौ छः बहत्तर, चौवन स्क्वायर फीट। तो ये स्क्वायर फीट हो जाता है, बयालीस आपका स्क्वायर फीट हो जाता है। ऐसे हमारा बाथरूम के अंदर, जैसे बाथरूम है चार फीट और सात फीट अप्रोक्सीमेट आप सात फीट हाइट लेते हो, कम से कम आपको सात फीट लेना ही लेना होता है, क्योंकि एक पर्सन की जो हाइट होती है सात फीट होती है और जो आपका शावर एरिया होता है, शावर एरिया भी आप सात फीट पे कम से कम लगाते हो ताकि आपको प्रॉपरली से मिल जाए। अगर पूरी की पूरी वॉल पे लगाने से दस फीट है आपकी कमरे की हाइट या फिर आठ फीट है तो पूरी पे हाइट पे आप ले सकते हो। तो मैंने अप्रोक्सीमेट लिया जो स्टैंडर्ड जो हाइट रहता है तो सात बाई आठ, अट्ठाईस स्क्वायर फीट हो जाता है यहाँ पे और आठ से छप्पन यहाँ पे छप्पन स्क्वायर फीट आपका एरिया आ जाता है। ठीक है, तो अब हम सभी का एरिया हम निकाल लेते हैं। जैसे कि आपका बारह फीट दो इंची है और यहाँ पे बारह फीट आठ इंची है, तो गुना बारह फीट आठ इंची। अब इसका आपको एरिया निकालना है, तो एरिया निकालने के लिए बारह आपको पॉइंट में जाना पड़ेगा। तो यहाँ पे दो है, आठ दूनी सोलह गुना तो बारह है, पॉइंट में जाना पड़ेगा, तो आठ से आपको भाग करना पड़ेगा, आठ छियानवे, यहाँ पे लगभग आपका आठ और चौंसठ, चौंसठ और लगभग छियासठ, तो ये बारह पॉइंट छियासठ हो, छियासठ हो जाता है। अब हम इन दोनों का एक गुना कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे आपको सिंपल क्या करना है, जैसे कि बारह फीट है तो बारह फीट को ऐसे लिखना है और दो है तो दो को हमें क्या करना है, बारह से भाग कर लेना है, तो आपको फीट में निकल जाएगा। तो पॉइंट सोलह, तो पॉइंट सोलह आपको लिखना है सिंपल, ठीक है। बारह फीट दो इंची, दो इंची को भी आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा फीट में। ऐसे हमारा आठ फीट है, सॉरी आठ इंची, कन्वर्ट करना पड़ेगा बारह से भाग, तो ये पॉइंट छियासठ, तो पॉइंट छियासठ आपको कर देना है, ठीक है। तो बारह पॉइंट सोलह गुना बारह पॉइंट छः छः, तो ये हो जाता है approx one fifty four square feet, ठीक है। तो one fifty four square feet सभी को आपको यहाँ पे एरिया निकाल लेना है इसी तरह से। ऐसे ही हमारा ये वाला भी one fifty four square feet आएगा। हमारा दस फीट आठ इंची है और बारह फीट आठ इंची है, तो इसका कितना हो जाएगा हमारा दस फीट आठ इंची, दस फीट में आठ आठ चौंसठ छियासठ गुना बारह पॉइंट छियासठ, तो ये हो जाता है हमारे पास दस पॉइंट छियासठ गुना बारह पॉइंट छियासठ, तो लगभग ये हो जाता है हमारे पास one thirty five square feet. ऐसे ही हो जाता है सात बाई आठ, तो सात पॉइंट छियासठ गुना नौ पॉइंट छियासठ, तो ये हो जाता है सेवेंटी फोर स्क्वायर फीट, ठीक है। तो सात पॉइंट आठ इंच है, आठ इंच को भी यहाँ पे कन्वर्ट करना पड़ेगा आपको फीट में, और किचन के अंदर आठ फीट है, ये भी फीट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ऐसे हम इसको भी फीट में कन्वर्ट निकाल लेते हैं, चार पॉइंट छियासठ और गुना आठ पॉइंट छियासठ, तो ये हो जाता है चालीस, तो ये चालीस स्क्वायर फीट और ये हो जाता हमारा, ये अब स्क्वायर फीट हो जाएगा। अब सभी को टोटल को ऐड कर लेते हैं, जैसे कि आपका बाथरूम का, ये बेडरूम की जो फ्लोर है, इसका वॉल को जो फ्लोर का टाइल लगेगा कितना, one fifty four square feet plus इसका भी हमारा one fifty four square feet, ठीक हो गया। अब हमारा गेस्ट रूम, ये वाला जो गेस्ट रूम दस बाई बारह का है, तो इसमें कितना फ्लोर लग रहा है, वन थर्टी फाइव, एक सौ पैंतीस। उसके बाद हमारा लग रहा है किचन के अंदर, किचन के अंदर कितना हो जाता है, किचन के अंदर सेवेंटी फोर, तो सेवेंटी फोर स्क्वायर फीट। उसके बाद लग रहा है किचन और बाथरूम के अंदर, तो यहाँ पे चालीस स्क्वायर फीट, तो चालीस प्लस कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो जाता है किचन और बाथरूम और डब्ल्यू सी के अंदर चालीस हो जाता है, ये हमने ऐड कर लिया चालीस। और जब भी स्टेयर केस लगाएंगे, स्टेयर केस में आप टाइल नहीं लगती है तो इसमें कोटा स्टोन लगता है या फिर आपका डेडो टाइल्स लगती हैं, तो ये इस तरह टाइल या फिर मार्बल लगाते हैं तो वो इसमें किचन स्टेयर केस के अंदर लगाया जाता है। टाइल लगाएंगे तो वो आपका जो व्हीकल्स हैं वो उसको तोड़ देगा टाइल्स को लोड आने पे, ठीक है। तो ये हमारा टोटल फ्लोर का एरिया बन जाता है। तो टोटल फ्लोर का एरिया है फाइव फाइव सेवन, तो यहाँ पे total floor area five five seven, तो ये हमारा स्क्वायर फीट हो जाता है फ्लोर का। तो इसमें हमें ऐड करना पड़ेगा पाँच से दस फीट परसेंट एक्स्ट्रा, क्योंकि कटिंग वटिंग लैड लग जाती है। तो मैं गुना कर लेता हूँ, पाँच परसेंट दस परसेंट कर लेता हूँ मैं इसको अप्रोक्सीमेट यहाँ पे मैं सात परसेंट कर देता हूँ। तो वन पॉइंट जीरो सेवन से इसको गुना कर लेते हैं, क्योंकि हंड्रेड परसेंट और प्लस सात परसेंट ऐड हो रहा है तो वो कितना हो जाता है एक सौ सात परसेंट भाग कर लेते हैं सौ से, तो आपका लगभग एक वन जीरो सात हो जाता है, ठीक है। तो कितना हो जाता है, गुना कर लेते हैं वन पॉइंट जीरो सात, तो लगभग आपको पाँच सौ पचानवे, पाँच सौ पचानवे, तो लगभग पाँच सौ छियानवे स्क्वायर फीट आपको टाइल बॉक्स लगने वाला है, ठीक है। अब टोटल वॉल एरिया कितना है हमारे पास, किचन और बाथरूम के अंदर हम वॉल के लिए निकाल रहे हैं, तो यहाँ पे आ रहा है बयालीस प्लस चौवन और प्लस अट्ठाईस और प्लस छप्पन, तो टोटल स्क्वायर फीट हो जाता है हमारा टोटल वन एटी, एक सौ अस्सी स्क्वायर फीट। यहाँ पे भी हम अप्रोक्सीमेट कर लेते हैं वन पॉइंट जीरो सेवन से, क्योंकि यहाँ पे सात परसेंट ले लेते हैं, पाँच परसेंट से दस परसेंट आपका वेस्ट लग जाता है, जैसे टूट फूट हो जाती है या फिर लगाने के टाइम पे टूट फूट हो जाती है, तो वहाँ पे गुना कर लेते हैं इसको वन पॉइंट जीरो सेवन से, तो लगभग एक सौ बानवे, तो लगभग आपका ये one ninety two square feet लगभग अप्रोक्स, इतना इससे ज़्यादा ही लगभग लगेगा टूट फूट में ज़्यादा से, या फिर टूट फूट ना भी हो।
ठीक है, तो इतना हो जाता है। तो एरिया ऑफ वन टाइल का लग रहा है चार square feet. Area of tile की बात करते हैं यहाँ पे, एरिया ऑफ टाइल जो फ्लोर में लगाने हैं आपको, जो फ्लोर में लगाना है चार स्क्वायर फीट हो जाता है। एरिया ऑफ टाइल बॉक्स, जो बॉक्स के अंदर आ जाए चौदह स्क्वायर फीट, क्योंकि चार टाइल होती हैं एक बॉक्स के अंदर, चार टाइल होती हैं और एक टाइल का जो एरिया होता है चार स्क्वायर फीट। तो ठीक है, तो ये हम निकाल लेते हैं एरिया ऑफ वन टाइल। अब हम बात करते हैं वाल के अंदर, जो वाल पे आपको लगाना है केरेमिक टाइल्स विट्रीफाइड, ठीक है, तो वो हमारा डेढ़ स्क्वायर फीट हो जाता है। और टोटल एक बॉक्स के अंदर छः टाइल आती हैं, तो छः टाइलों का कितना स्क्वायर फीट हो जाएगा, नौ स्क्वायर फीट। अब हम निकाल लेते हैं टोटल बॉक्स कितना लगेगा। अब हम निकाल लेते हैं, जैसे कि हम पे लिखा है एरिया ऑफ फ्लोर टाइल, ये प्लस काटिंग के साथ में कितना एरिया आ रहा है फ्लोर का, तो वो हमने निकाला था यहाँ पे नौ सौ छियानवे स्क्वायर फीट। तो नौ सौ छियानवे स्क्वायर फीट और एरिया ऑफ वन बॉक्स, एक बॉक्स के अंदर कितना था, चार चौक सोलह, सोलह आ रहा था, तो कितने बॉक्स लगेंगे, तो नौ सौ छियानवे भाग आपका लग जाता है सोलह, तो ये आपका बासठ, तो लगभग तिरसठ बॉक्स आपको अप्रोक्स लगने वाले हैं। अब बात करते हैं एरिया ऑफ टाइल बॉक्स के अंदर। अब हमारे पास टोटल बॉक्स कितने हैं, तिरसठ, और रेट कितना है आपको लगभग मार्केट में जो रेट करने जाएंगे साढ़े चार सौ, पाँच सौ, छः सौ लगभग, मैं यहाँ पे चार सौ, चार सौ ले लेता हूँ। तो टोटल अमाउंट आपका लग जाएगा यहाँ पे तिरसठ बॉक्स और गुना लग जाता है चार सौ पचास, बराबर लग जाता है अट्ठाईस हज़ार तीन सौ पचास, अट्ठाईस हज़ार तीन सौ पचास, ठीक है। अब हम बात करते हैं लेबर ऑफ अमाउंट, लेबर की बात करते हैं तो लेबर हमारा नौ सौ छियानवे, वो नौ सौ छियानवे स्क्वायर फीट है और रेट क्या लेता है लेबर लगभग लगाने के लेगा वो बीस रुपया, तो बीस रुपया पर स्क्वायर फीट। तो कितना हो जाएगा यहाँ पे लेबर का नौ सौ छियानवे गुना बीस, तो कितना हो जाएगा उन्नीस नौ सौ बीस, तो उन्नीस नौ सौ बीस रुपया खर्चा आपका लगने वाला है, ठीक है। तो इतना लेबर पे लग जाएगा। अब बात करते हैं वाल की, तो वाल टाइल का हमारे पास कितना आया था टोटल वाल एरिया एक सौ बानवे स्क्वायर फीट, तो यहाँ पे टोटल एक सौ बानवे स्क्वायर फीट था और एक बॉक्स का टाइल कितना था नौ स्क्वायर फीट, तो नौ से इसको भाग कर लेंगे टोटल बॉक्स आ जाएंगे, तो ये लगभग आपके आ जाएंगे बाईस स्क्वायर, बाईस बॉक्स, ठीक है। बाईस बॉक्स की रिक्वायरमेंट आपको लगने वाली है। Area of tile box amount of amount कितना आएगा बाईस, लगभग आपको मार्केट में कितना रेट पड़ जाएगा आपको लगभग आपका ये वन नाइन्टी, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा बाईस गुना वन नाइन्टी बराबर हो जाएगा इकतालीस सौ अस्सी, ठीक है। तो लगभग इतना लगने वाला है। लेबर की बात करते हैं वहीं पे हम, तो वहाँ पे one ninety two square feet आपका है और रेट ले लेगा वो लगभग आपका बीस, ठीक है, वो भी आपका बीस लगभग लेने वाला है। तो वन नाइन्टी गुना बीस आपको अड़तीस सौ चालीस, ये आपको टोटल अमाउंट लगने वाला है। तो ये अमाउंट और ये अमाउंट टोटल अमाउंट आपका ऐड कर लेंगे तो टोटल लेबर पे और टाइल्स पे ये खर्चा आपका लगने वाला है। तो इस तरह से आप निकाल सकते हो, ठीक है। कुछ ये बेसिक टर्म्स थे कि इस तरह से आपको खर्चा कितना लगने वाला है। तो ये आपको खर्चा आ जाता है इस तरह से अट्ठाईस तीन सौ पचास प्लस उन्नीस नौ सौ बीस प्लस इकतालीस अस्सी प्लस अड़तीस सौ चालीस। तो टोटल अमाउंट आपका आ जाता है छप्पन दो सौ नब्बे। तो पर स्क्वायर की बात करते हैं तो हम यहाँ पे हम एक हज़ार से इसको भाग कर लेंगे तो वो आपका पर स्क्वायर फीट आ जाएगा। तो टोटल अमाउंट हमारे पास ये लगने वाली है और पर स्क्वायर फीट कितना आ जाएगा, भाग कर लेते हैं एक हज़ार से, तो ये आपका छप्पन पॉइंट उनतीस। तो पर square feet fifty six point three zero ये आपको अमाउंट लगने वाला है प्लॉट एरिया पे, ठीक है। तो इस तरह से आप टाइल का निकाल सकते हो, जिस तरह को पूरे कमरे के अंदर जाना है, कितने बॉक्स लगेंगे, कितना अमाउंट लगेगा। तो आई होप आपको टॉपिक क्लियर हो गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।